गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तकाल में साहित्य तथा विज्ञान का विकास किस प्रकार से हुआ था के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, गुप्तकाल में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ भी लिया है, जैसे गुप्तकाल की संस्कृति है, सामाजिक आर्थिक व्यवस्था है, धार्मिक व्यवस्था है और आपका जो भू राजस्व व्यवस्था है और जैसे कि जो एरण का अभिलेख है, इन सब के बारे में हमने अच्छे से वीडियोस बनाए हैं, आप उनको देखिएगा और हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो पढ़ते हैं गुप्त काल में साहित्य तथा विज्ञान का विकास। गुप्त युग में साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई। गुप्त साम्राज्य की स्थापना के साथ ही संस्कृत भाषा की उन्नति को बल मिला तथा यह राजभाषा के पद पर आसीन हुई। गुप्त शासक स्वयं संस्कृत भाषा और साहित्य के प्रेमी थे तथा उन्होंने योग्य कवियों, लेखकों एवं साहित्यकारों को राज्याश्रय प्रदान किया था। प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त को कविराज कहती है, जिसकी रचनाएं विद्वानों की जीविका की स्रोत थी, परंतु दुर्भाग्यवश हमें उसका किसी भी रचना के विषय में पता नहीं है। चंद्रगुप्त द्वितीय भी बड़ा विद्वान एवं साहित्यानुरागी था, जिसकी राजसभा नवरत्नों से अलंकृत थी। गुप्तयुगीन कवियों में सबसे पहला उल्लेख उनका किया जाता है, जिनकी रचनाएं तो हमें प्राप्त नहीं है, लेकिन जिनके विषय में मात्र हम उनके द्वारा रचित प्रशस्तियों से ही जानते हैं। ये प्रशस्तियां संस्कृत काव्य का सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करती हैं। इस प्रकार के कवियों में तीन नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। कौन कौन है वो? हरिषेण। तो हरिषेण है ये समुद्रगुप्त का सेनापति तथा विदेश सचिव था। उसकी सुप्रसिद्ध कृति प्रयाग प्रशस्ति है, जिसे हमें इसमें काव्य कहा गया है, जिसे जो यह है प्रयाग प्रशस्ति इसे काव्य कहा गया है। इस प्रकार साहित्य और इतिहास दोनों की दृष्टि से दृष्टियों से प्रयाग प्रशस्ति का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। वीरसेन, जिसे साब नाम से भी जाना गया है, वीरसेन चंद्रगुप्त द्वितीय का युद्ध सचिव था। उसकी रचना उदयगिरि गुहालेख है, जिसमें उसे शब्द, अर्थ, न्याय, व्याकरण, राजनीति आदि का मर्मज्ञ कवि एवं पाटलिपुत्र का निवासी कहा गया है। अगला है वत्सभट्टि। वत्सभट्टि कुमारगुप्त प्रथम का दरबारी कवि था। वह संस्कृत का प्रकांड विद्वान था, जिसने मंदसौर प्रशस्ति की रचना की थी। इसकी रचना मालव संवत पाँच सौ उनतीस अर्थात चार सौ बहत्तर ईस्वी में की गई। इसमें दशपुर में सूर्य मंदिर बनवाए जाने का वर्णन है। प्रशस्ति में कुल चौवालीस श्लोक हैं। इन लेखकों के अलावा कालिदास को भी गुप्त युग का ही लेखक माना गया है। कालिदास गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय का समकालीन था। कालिदास ने सात ग्रंथों की रचना की थी, जो इस प्रकार से। और कालिदास के बारे में हमने आपको पहले वीडियो दिखाया था, उसको और भी ध्यान से देखिएगा। तो देखिएगा, इसके कालिदास द्वारा रचित चार तो काव्य हैं और सॉरी हाँ चार तो काव्य हैं और तीन नाटक हैं। देखिएगा, रघुवंश, कुमार संभवम, मेघदूत, ऋतुसंहार और मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुन्तलम्। इनमें प्रथम दो महाकाव्य, दो खंडकाव्य अर्थात गीतिकाव्य तथा तीन नाटक ग्रंथ हैं। कालिदास की उपमाएँ संस्कृत साहित्य में प्रसिद्ध हैं, जैसा कि कहा ही, कहा भी गया है, उपमा कालिदास से। भारत, कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। क्वेश्चन भी कई बार आता है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को। कालिदास के अलावा गुप्तकाल में कुछ अन्य लेखक भी प्रसिद्ध हुए हैं, जो इस प्रकार है: भारवी, शूद्रक एवं विशाखादत्त। भारवी भारवी ने 18 सर्गों का किरातार्जुनीय महाकाव्य लिखा। शूद्रक शूद्रक ने मृच्छकटिकम नाटक लिखा। विशाखादत्त विशाखादत्त इस काल के प्रसिद्ध नाटककार हुए, जिन्होंने मुद्रा राक्षस एवं देवी चंद्रगुप्तम नामक नाटक ग्रंथों की रचना की। ये दोनों ग्रंथ राजनीतिक घटनाओं से परिपूर्ण हैं। सुबंधु सुबंधु ने वासवदत्ता की रचना की। गुप्तकाल में धार्मिक ग्रंथों में याज्ञवल्क्य, नारद, कात्यायन, बृहस्पति आदि की स्मृतियों का उल्लेख किया जा सकता है। गुप्तकाल में ही पुराणों के वर्तमान स्वरूप का संकलन हुआ तथा रामायण और महाभारत को भी अंतिम रूप प्रदान किया गया। बंगाल के विद्वान चंद्रगोमी ने चंद्र व्याकरण नामक संस्कृत व्याकरण ग्रंथ की रचना की। अमर सिंह ने अमरकोश लिखा, विष्णु वर्मा ने पंचतंत्र की रचना की, कामंदक ने नीतिसार तथा वात्स्यायन ने कामसूत्र की रचना की। जैन तथा बौद्ध लेखकों ने भी कई रचनाएँ गुप्त काल में करी थी। गुप्त काल में विज्ञान का विकास देखिएगा। गुप्त युग में विज्ञान की विविध शाखाओं अंकगणित, ज्योतिष, रसायन, धातु विज्ञान आदि का विकास हुआ। इस समय के प्रसिद्ध गणितज्ञ आर्यभट्ट थे, जिनकी प्रमुख कृति आर्यभट्टीयम है। इन्होंने गणित के विविध विषयों नियमों का प्रतिपादन किया तथा सर्वप्रथम ये खोज की कि पृथ्वी अपनी धुरी के चारों ओर परिभ्रमण करती है। वाराह मिहिर प्रख्यात ज्योतिषाचार्य वाराह मिहिर गुप्त युग के अन्यतम विभूति थे। उनकी सर्वप्रमुख रचना बृहज्जातक है। उन्होंने विभिन्न ग्रहों एवं नक्षत्रों की स्थिति पर विचार किया। वाराह मिहिर की अन्य रचनाओं में पंचसिद्धांतिका, बृहत संहिता, लघुजातक आदि प्रमुख हैं। पंचसिद्धांतिका में उस समय भारत में प्रचलित ज्योतिष के सिद्धांतों का विवरण मिलता है। चंद्रगुप्त द्वितीय का मेहरौली लोहा स्तंभ लेख गुप्तयुगीन धातु विज्ञान की समुन्नत होने का ज्वलंत प्रमाण है। यह लगभग डेढ़ हजार वर्षों से सदी सर्दी, गर्मी, बरसात को झेलता हुआ जो का त्यों खड़ा है।
और इस पर किसी प्रकार की जंग नहीं लगने पाई है। इस स्तंभ लेख की पुलिस आज भी धातु वैज्ञानिकों के लिए आश्चर्य की वस्तु बनी हुई है। ठीक है, तो देखिएगा हमने गुप्त काल के साहित्य और विज्ञान के बारे में इस वीडियो में जानकारी प्राप्त की। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सूचना हमने आपको दिखाई है। इसमें से एक अन्य क्वेश्चन आपको एग्जाम में पक्का मिलेगा। तो यूं ही देखते रहें YouTube channel IndiaOldDays को।